जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग एक बार फिर से बात करेंगे vikas lifecare के बारे में। vikas lifecare कंपनी इन दिनों काफ़ी चर्चा में रह रही है और इसके जो डायरेक्टर्स हैं इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट को लेकर आने के लिए काफ़ी तत्पर दिख रहे हैं। मीटिंग्स पर मीटिंग हो रही है। कल के दिन फिर एक बार बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है और उस मीटिंग में इस कंपनी के जो डायरेक्टर्स हैं क्वार्टर फोर के रिजल्ट अप्रैल के पहले ही सप्ताह में लाने के लिए एकदम बेचैन दिख रहे हैं। तो इस मीटिंग में क्या बातें निकल कर सामने आई हैं और इससे रिलेटेड भी बहुत सारे अपडेट और इन्फॉर्मेशन है जिसका आप लोगों को जानना बेहद जरूरी है। तो यह वीडियो पूर्ण रूप से vikas lifecare के क्वार्टर फोर के रिजल्ट और उसके बाद जो इसके शेयर प्राइस पर असर पड़ेगा उसी को बताने समझाने के लिए है। वीडियो को पूरा देखेगा, आपके लिए बहुत काम की खबर है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, vikas lifecare कंपनी के बारे में आपको पता है कि यह जो कंपनी है मल्टीपल बिजनेसों में कूदी हुई है। जैसे इसका केमिकल का बिजनेस है, एग्रो प्रोडक्ट भी बनाती है, पॉलीमर्स के बिजनेस में भी कंपनी काम करती है। मार्केट कैप कंपनी का लगातार देखेंगे तो बढ़ते जा रहा है, लगभग साढ़े छः सौ करोड़ से ऊपर की यह कंपनी हो चुकी है। और शेयर प्राइस देखिए साढ़े पाँच रुपये है आज के दिन का शेयर प्राइस है। हल्का इसमें तेज़ी देखने को मिल रहा है। और अगर बात करें तो शेयर प्राइस अब धीरे धीरे ऊपर ही जाएगा क्योंकि इसके क्वार्टर फोर के जो रिजल्ट आने वाले हैं काफ़ी असरदार रहने वाले हैं। और अगर क्वार्टर फोर का रिजल्ट आ गया तब तो इसका शेयर प्राइस रॉकेट की रफ्तार से ऊपर भागेगा, फिर रुकने वाला नहीं रहेगा। इसलिए अगर अभी आपको मौका मिलता है तो बेशक बाई कर लीजिए, इसमें कोई शक नहीं है कि कंपनी आपको बहुत आगे लेकर जाएगी। और अगर बात करें हाई का तो देखेंगे लगभग आठ रुपये का कंपनी हाई लगा चुका है और इसी साल जनवरी में इसने हाई लगाया था, उसके बाद से शेयर प्राइस डाउन गया, लेकिन अभी फिर से देखेंगे तो उठने का कोशिश कर रहा है। और जैसे ही एक बार क्वार्टर फोर का इसका रिजल्ट आ गया और रिजल्ट अच्छा ही आएगा इस बात की तो गारंटी है, तो शेयर प्राइस फिर अपर सर्किट में लॉक हो जाएगा, आपको मिलेगा नहीं उस टाइम। अब हम लोग आते हैं उस बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग पर जो कल यानी कि इकतीस मार्च को हुआ और इस मीटिंग में क्या बातें निकलकर सामने आई हैं वो मैं आपको बताता हूँ। यह मीटिंग कल हुआ, लेकिन कल देर शाम तक इस मीटिंग के नतीजे निकलकर सामने आए, इसलिए वीडियो एक दिन मैं लेट बना रहा हूँ। समझेंगे, यह मीटिंग हुआ था क्वार्टर फोर के रिजल्ट को लेकर आने के लिए। इस, हालांकि इस मीटिंग में क्वार्टर फोर का रिजल्ट कब आएगा उसके लिए कंपनी ने कोई डेट नहीं बताया, लेकिन बहुत संभावना है कि यह जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला है वह अप्रैल के पहले सप्ताह में आ सकता है। और अगर पहले सप्ताह में नहीं भी आए तो मान के आप चले कि एक से दस तारीख के बीच में इसका रिजल्ट जरूर आ जाएगा। और शायद अगर ऐसा होता है तो यह पहली कंपनी होगी, पेनी स्टॉक की बात करें बेसिकली तो, कि जिसका क्वार्टर फोर का रिजल्ट इतना जल्दी आ जाएगा। मतलब अप्रैल माह में तो इसे बहुत सारी कंपनी क्वार्टर फोर का रिजल्ट आएंगे, लेकिन पहले सप्ताह में क्वार्टर फोर का रिजल्ट आ जाना काफ़ी मायने रखता है। इससे एक बात तो कन्फर्म हो जाता है कि कंपनी का जो मैनेजमेंट है अच्छा काम कर रहा है, तत्पर दिख रहा है। अब समझिए इसके लिए कि जब जब क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला है तो कंपनी के जो डायरेक्टर्स हैं उन्होंने इनसाइडर ट्रेडिंग को बंद कर दिया है। जैसा कि सेबी के गाइडलाइंस के मुताबिक होता है, जब भी किसी कंपनी के क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला होता है तो उसमें इनसाइडर ट्रेडिंग को बंद कर दिया जाता है। और यह जो इनसाइडर ट्रेडिंग बंद किया गया है यह क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने के अड़तालीस घंटा बाद तक बंद रहेगा। देखिए, सबसे पहले आप इनसाइडर ट्रेडिंग समझ लीजिए कि इनसाइडर ट्रेडिंग होता क्या है। देखिए, इनसाइडर ट्रेडिंग का मतलब होता है कि जो कंपनी के कुछ एम्प्लॉय होते हैं, मेंबर्स होते हैं या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के लोग होते हैं, उनको कंपनी के अंदर की खबर पता होती है कि अगर मान लीजिए कंपनी से रिलेटेड कोई बढ़िया न्यूज़ है तो कंपनी का शेयर प्राइस अगले दिन बढ़ सकता है। तो इस खबर के बदौलत तो इंटर trading करते हैं और उनको अच्छा खासा मुनाफा हो जाता है। लेकिन क्वार्टर फोर का या किसी भी क्वार्टर का रिजल्ट आने वाला होता है उसके पहले जानबूझकर कंपनी के जो डायरेक्टर्स होते हैं, सेबी का गाइडलाइंस है, जानबूझकर नहीं, इसके चलते इसमें इंसाइडर trading बंद कर दी जाती है ताकि इस तरह का कोई जालसाजी वाला काम नहीं हो। उम्मीद करता हूँ ये बातें आपको समझ में आ रही होंगी। इसीलिए इसमें भी जो कल का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है तो क्वार्टर फोर के रिजल्ट को लाने के लिए ही बैठक हुई थी, लेकिन उसमें यह बताया गया कि इसमें इंसाइडर trading फिलहाल बंद की जाती है। अब यहाँ समझिए, यह जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का मीटिंग हुआ है क्वार्टर फोर के रिजल्ट को लाने के लिए, इस क्वार्टर फोर के रिजल्ट की इतनी चर्चा क्यों हो रही है? इसका जो पहला कारण है कि एक तो इसका विस्फोटक रिजल्ट आने वाला है, जो रिजल्ट आएगा काफ़ी विस्फोटक होगा। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि बाजार के जो जानकार हैं, जो इस कंपनी पर नजर रखते हैं, उनका कहना है कि इस कंपनी का प्रॉफिट क्वार्टर फोर के रिजल्ट में पाँच करोड़ तक जा सकता है। वैसे भी अगर आप देखेंगे तो दिसंबर तिमाही के रिजल्ट में इसका जो प्रॉफिट हुआ था कंपनी को लगभग तीन करोड़ के आसपास तक पहुँच गया है। तो बहुत संभावना है कि इस बार जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आएगा उसमें इसका प्रॉफिट पाँच करोड़ के आसपास तक चला जाएगा। और अगर पाँच करोड़ तक कंपनी का प्रॉफिट पहुंच जाता है उसके बाद क्या होगा? उसके बाद होगा शेयर प्राइस में तेजी। शेयर प्राइस अगले तीन माह तक चालीस से पचास रुपये तक जाते हुए आपको दिख सकता है। आराम से चला भी जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, अगर क्वार्टर फोर का रिजल्ट मतलब उसमें प्रॉफिट पाँच करोड़ तक होता है तब। और अगर बात करें लॉन्ग टर्म में, तो लॉन्ग टर्म में तो कंपनी वैसे भी बहुत ऊपर जाएगी, इसलिए चिंता की कोई बात नहीं है। अब समझिए ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा लोग क्यों कह रहे हैं कि इसका जो रिजल्ट आने वाला है काफ़ी विस्फोटक रहने वाला है और इसका जो प्रॉफिट है पाँच करोड़ तक चल जाए, किस बेसिस पर कह रहे हैं समझेंगे? क्योंकि एक तो लोगों का इंटरेस्ट इस कंपनी के प्रति बढ़ रहा है, लोग दबा के इस कंपनी के शेयर्स को खरीद रहे हैं, और दूसरा कंपनी अपने कर्जे को लगातार कम करते हुए दिख रही है। कंपनी के पास वैसे भी देखेंगे तो अभी कुछ ज़्यादा कर्जा है नहीं, लगभग उनतीस करोड़ का कर्जा है, जिसे कंपनी कम करके अभी तक यहाँ तक लाई है। और अभी रिजल्ट आने दीजिए, उसमें पता लगेगा कि उनतीस करोड़ से अब कितना कम हो गया है। एक बात तय है कि कर्जा कम ही दिखेगा आपको और प्रॉफिट बढ़ा हुआ दिखेगा, इसलिए। और इस दूसरी जो बात है, कंपनी अपना बिजनेस एक्सपेंड कर रही है। आपको पता है कंपनी अभी F M C G, agriculture, ethanol, chemical के बिजनेस से जुड़ी हुई है। इसके अलावा कंपनी फाइव स्टार होटल बनाने के बिजनेस में भी कूदने वाली है। तो ओवरऑल जब कंपनी इतना सारा काम कर रही है और पॉजिटिव काम कर रही है तो जाहिर सी बात है कंपनी ग्रो करेगी, और जब कंपनी ग्रो करेगी तो शेयर होल्डर्स का ग्रो करना, उनके पैसों को डबल ट्रिपल होना, यह भी संभव है और ऐसा होगा। इसलिए अगर आप इस कंपनी से जुड़े हुए हैं तो बेशक इसमें बने रहिए, आपको अच्छा खासा मुनाफा होगा। कोई नया व्यक्ति इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो वो भी सही समय देखकर इसमें जल्दी से इन्वेस्टमेंट कर लीजिए। अगर क्वार्टर फोर का रिजल्ट आता है तो वो स्वाभाविक है इसमें अपर सर्किट लगेगा और अपर सर्किट में जब शेयर लॉक हो जाएगा तो आपको फिर बाद में शेयर नहीं मिल पाएगा। उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो हमसे जरूर पूछिए। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।